हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट Yusuf Jacks और यहां पर है मेरे पास Redmi Y3 और इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि क्या Redmi Y3 के अंदर फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है या नहीं है। तो ये जो अडेप्टर है ये है Redmi 6A का आउट ऑफ the box का अडेप्टर, जिस पे 5 वोल्ट 2 एम्पेयर मेंशन किया गया है और ये वो डेटा केबल है जो आउट ऑफ the box हमें Redmi Y3 के अंदर देखने को मिल जाती है। अगर मैंने इससे पहले इसको Y2 बोला है तो माफ़ कर देना, ये Y3 है, ठीक है। तो ये है डेटा केबल और नॉर्मल डेटा केबल है, कुछ अलग नहीं है इसमें। तो यहाँ पर ये मेरे पास है फास्ट चार्जर जो कि Xiaomi का ही है, Qualcomm 3.0 वाला, 4.0 का तो अभी तक उन्होंने बनाया ही नहीं है। तो इस फास्ट चार्जर से 5 वोल्ट 3 एम्पेयर और 9 वोल्ट 2 एम्पेयर की सपोर्ट देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पर जो है मैं अपने चार्जिंग डॉक्टर का इस्तेमाल करूँगा जो कि किसी भी फ़ोन के और अडेप्टर की कैपेसिटी को बता देता है। तो यहाँ पर मैं इस अडेप्टर को जो है यहाँ पे अपने बोर्ड में कनेक्ट कर देता हूँ और आप देख सकते हो कि यहाँ मीटर पे 5.28 वोल्ट 29 वोल्ट शो हो रहा है। Xiaomi की यही सबसे अच्छी बात मैंने देखी है कि वो अगर 5 वोल्ट का अडेप्टर बोल के देते हैं तो वो 5 वोल्ट से थोड़ा ज़्यादा ही होता है, लेकिन Realme अगर 5 वोल्ट बोल के देते हैं तो वो 4.5 वोल्ट निकलता है, 4 वोल्ट निकलता है। ऐसा मैंने अपनी पहले कई सारी वीडियोज़ में प्रूव किया है, जो कि आप चाहें तो चैनल पर जाके देख सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपली हम फ़ोन में इसको कनेक्ट कर देते हैं और फ़ोन की स्क्रीन को जो है लॉक कर देते हैं, क्योंकि लॉक करने के बाद यानी फ़ोन की स्क्रीन ऑफ करने के बाद ही सही वोल्टेज का पता चलता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि 1.34, 1.33, 1.19 एम्पेयर का सपोर्ट देखने को मिल रहा है, यानी कि 2 एम्पेयर से जो है थोड़ा कम ही है, कम ही रहता है। कुछ डेटा फ्लो में भी कंजम्पशन हो जाता है, तो लगभग हम इसको मानेंगे 1.34 एम्पेयर मैक्सिमम सपोर्ट आपको देखने को मिल रहा है। वहीं अब हमारे फास्ट चार्जर से हम लोग चेक करते हैं कि क्या इसमें फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है या नहीं है। तो चार्जर हमने जो है कनेक्ट कर दिया है और अब आप देख सकते हो इसकी कैपेसिटी क्या आ रही है। तो 1.11 एम्पेयर, 1.19 एम्पेयर, यानी कि तकरीबन तकरीबन उतनी ही आ रही है जितना कि पहले आ रहा था। अब इस टेस्ट से ये पता चलता है कि इस फ़ोन यानी कि Redmi Y3 के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का थोड़ा सा भी सपोर्ट नहीं मिलता है। ये सिर्फ और सिर्फ 5 वोल्ट 2 एम्पेयर के अडेप्टर से ही चार्ज हो पाएगा। अगर आप इससे ज़्यादा का अडेप्टर यूज़ करते हैं तो कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा आपके चार्जिंग स्पीड में, आपका चार्जिंग स्पीड उतना ही रहेगा जितना कि यहाँ पर है। तो गाइज़ इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो और आपको पता चल गया हो कि Redmi Y3 के अंदर आपको किसी भी प्रकार का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट नहीं मिलता है। हाँ, ऐसा चार्जिंग एनिमेशन अगर आपको इनेबल करना है तो आप वीडियो देख सकते हो, मेरे चैनल पे अवेलेबल है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों have a great day. Video अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर से कर देना, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो यहाँ पर आपको इसी तरह की ढेर सारी टेस्टिंग की वीडियोज़ मिलती रहेगी। डिस्क्रिप्शन में हमारा व्हाट्सएप ग्रुप लिंक है जिसको आप ज़रूर से ज्वाइन कीजिए। Y3 के रिगार्डिंग वो सेपरेट ग्रुप है, तो Y3 के मेंबर्स वहाँ पर पहले से ऐड हो चुके हैं, तो आपको कुछ भी क्वेश्चन पूछना हो Y3 से रिलेटेड तो आप उस ग्रुप में आके पूछ सकते हैं।